भारतीय अर्थव्यवस्था का टॉपिक है, एक करंट का टॉपिक है, आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण 2023-24 सर्वेक्षण यानी श्रम बल यानी देश में महिला, पुरुष, पंद्रह वर्ष से अधिक या सामान्य रूप से जो मजदूर, जो श्रमिक उपलब्ध हैं, काम करना चाहते हैं, काम की इच्छा रखते हैं, काम कर रहे हैं, उनका एक सर्वे रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट है जो ये रिपोर्ट जारी कौन करता है? ये रिपोर्ट है भारतीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय यानी एन एस एस ओ के द्वारा जारी किया जाता है। और ये जो रिपोर्ट है ये अप्रैल 2017 से जारी किया जा रहा है। अप्रैल 2017 से ये रिपोर्ट जारी की जा रही है। यानी कौन कर रहा है? एनएसएसओ के द्वारा किया जाता है, यानी राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ ये आंकड़े तैयार करता है, इसके द्वारा शुरू किया गया। और जारी कौन कर रहा है? राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, इनके अनुसार आगे देखेंगे अभी इसको। अभी पहले इसमें कुछ शब्दावली का प्रयोग किया गया है, वो शब्दावली देखते हैं कि एक शब्द, एक शब्दावली आएगी इसमें, श्रम बल भागीदारी दर, श्रम बल भागीदारी दर L F P R, labour force participate ratio, labour force, labour force participation ratio यानी श्रम बल भागीदारी दर क्या है। अभी ये है क्या, देखो बिल्कुल सरल भाषा में, यानी श्रम बल भागीदारी दर को यानी एल एफ पी आर को जनसंख्या में श्रम बल, यानी इसमें किस श्रम बल भागीदारी दर में किसको शामिल करेंगे? श्रम बल यानी काम करने वाले, जो काम में लगे हुए हैं, काम करने की तलाश करने वाले और काम के लिए उपलब्ध हैं, उनको शामिल करके ये दर निकाली जाती है कि भाई काम में कितने लोग लगे हुए हैं, एक। दूसरा, काम की तलाश कौन कर रहा है, दूसरा, और तीसरा काम के लिए उपलब्ध रहने वाले। कहने का मतलब सादा सारांश रूप से देखें दो प्रकार के लोग, एक ऐसा व्यक्ति है जो काम में लग गया है और एक व्यक्ति ऐसा है जो काम के लिए भटक रहा है कि मुझे कहीं काम मिल जाए, तो इनको क्या कहेंगे? श्रम बल जनसंख्या, श्रम बल भागीदारी दर। इसको क्या कहेंगे? श्रम बल भागीदारी दर। तो श्रम बल में कौन कौन आएगा? काम करने वाले और काम की तलाश करने वाले। सारांश रूप में काम करने वाले और काम की आ, काम करने वाले और काम की तलाश करने वाले।
फिर आता है श्रमिक जनसंख्या अनुपात। श्रमिक जनसंख्या अनुपात, श्रमिक वर्कर पॉपुलेशन रेशियो, श्रमिक जनसंख्या अनुपात, यानी इसको जनसंख्या में कार्यरत व्यक्तियों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित किया जाता है। यानी वे लोग, देखो श्रम बल में कौन आएँगे? जो काम कर रहे हैं और जो काम की तलाश में है, श्रम बल में आ गए। अब जनसंख्या, श्रमिक जनसंख्या अनुपात क्या कहेंगे? यानी वे श्रमिक जनसंख्या का, का, का वह भाग जो काम में लगा हुआ है उसको क्या कहेंगे? श्रमिक जनसंख्या अनुपात। दो व्यक्ति हैं, एक व्यक्ति काम कर रहा है, दूसरा व्यक्ति काम की तलाश में है, दोनों को मिलाकर क्या बना? क्या बना? श्रम बल बन गया। अब एक लगा हुआ है, एक काम की तलाश में है, तो जो लगा हुआ है वो श्रमिक जनसंख्या अनुपात कहलाएगा। मान लो दस लोग हैं, दस में से पांच हैं वो काम में लगे हुए हैं, पांच हैं वो काम की तलाश में है, तो दोनों को मिलाकर क्या बना? श्रम बल बना। और ये जो काम में लगे हुए हैं वो क्या बन गए? श्रमिक जनसंख्या अनुपात बन गया। बेरोजगारी दर, अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो, यूआर। यूआर को श्रम बल में रोजगार बेरोजगार व्यक्तियों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित किया जाता है। मतलब देखो, श्रम बल में दो प्रकार के लोग आ गए, एक तो लगे हुए हैं, एक काम की तलाश में है। जो काम की तलाश में है लेकिन रोजगार नहीं मिला, वो बेरोजगारी दर कहलाएगी। अब एक व्यक्ति है जो जिसके पास काम नहीं है लेकिन वो काम करना नहीं चाहता, मुझे काम की जरूरत नहीं है, तो वो बेरोजगार की इस दर में शामिल नहीं होगा। इस बेरोजगारी दर में वही शामिल होगा जो काम की तलाश में है। वापस बताता हूं, श्रम बल में दो प्रकार के लोग आएंगे, काम करने वाले, काम की तलाश करने वाले। बेरोजगारी दर में वो काम वो आएंगे जो काम की तलाश कर रहे हैं लेकिन काम नहीं मिल रहा है, और वो उनके पास कार्य करने की योग्यता है, वो काम करने के इच्छुक हैं लेकिन उनको काम नहीं मिल रहा है, तो वो किसमें आएगा? बेरोजगारी दर में आएगा। गतिविधि आधारित सामान्य स्थिति। अब ये देखो क्या, ये बार बार वर्ड यूज होगा कि सामान्य स्थिति में पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के बच्चा, पंद्रह वर्ष के अधिक आयु की स्त्री पुरुष, सामान्य स्थिति। तो वो सामान्य स्थिति क्या है? किसी व्यक्ति की गतिविधि स्थिति का निर्धारण, कोई व्यक्ति काम कर रहा है उसका निर्धारण निर्दिष्ट संदर्भ अवधि में, जो सर्वे में दी गई अवधि है, अवधि में दौरान व्यक्ति द्वारा की गई गतिविधियों के आधार पर किया जाता है। मतलब कि हम पिछले साल का कर रहे हैं तो उस अवधि के दौरान वो व्यक्ति क्या काम किया, कितने दिन काम किया, उसको उसमें शामिल करेंगे सामान्य स्थिति में। ये सामान्य स्थिति में वो व्यक्ति किस कार्य में लगा हुआ है, कितने दिन लगा हुआ है। जब गतिविधि की स्थिति सर्वेक्षण की तिथि से पहले, देखो, गतिविधि की स्थिति यानी जो व्यक्ति काम कर रहा है उसके सर्वेक्षण की स्थिति, सर्वेक्षण की तिथि से पहले यानी पिछले तीन सौ पैंसठ दिनों यानी पिछले एक साल में अवधि के आधार पर निर्धारित की जाती है। यानी पिछले एक साल में वो व्यक्ति कितने दिन तक, कितने समय तक कार्य में लगा रहा, तो इससे व्यक्ति की सामान्य गतिविधि स्थिति के रूप में जाना जाता है। सीधी सी लाइन है कि भाई साल में भाई कितने दिन रोजगार प्राप्त कर लेते हो, कि साल में पांच छह महीने काम मिल जाता है, सामान्य रूप से काम मिल जाता है, तो वो है। आज सर्वे हो रहा है, आज सर्वे हो रहा है, इस सर्वे से पहले यानी आज सर्वे हो रहा है, इस सर्वे से पहले तीन सौ पैंसठ दिन की अवधि में आप सामान्य रूप से कितने दिन काम करते हो, तो वो क्या कहलाता है, सामान्य स्थिति में। क्या होता है, गतिविधि स्थिति या सामान्य स्थिति। प्रमुख गतिविधि स्थिति पीएस, सर्वेक्षण की तिथि से, जैसे आज सर्वेक्षण हो रहा है उससे पहले तीन सौ पैंसठ दिन के दौरान किसी व्यक्ति द्वारा अपेक्षाकृत लंबा समय प्रमुख समय मानदंड व्यतीत की गई गतिविधियों की स्थिति को उस व्यक्ति के सामान्य प्रमुख गतिविधि स्थिति माना जाता है। यानी सबसे लंबा समय, एक सामान्य स्थिति थी कि हाँ काम किया मैंने, कि कितने काम किया, कि इसका भी अलग अलग है, कितने दिन एक व्यक्ति सब महीने में कितने दिन तक काम करता है तो रोजगार में माना जाएगा, एक व्यक्ति साल में कितने दिन काम करता है तो वो रोजगार में माना जाएगा, सामान्य माना जाएगा। लेकिन सामान्य कुछ भी हो सकता है, एक महीने काम किया तो सामान्य हो गया, दो महीने काम किया तो सामान्य। लेकिन प्रमुख गतिविधि स्थिति में क्या होगा कि वो अधिकतम कितने समय तक काम मिलता है उसको, क्या सबसे अपेक्षाकृत अपेक्षाकृत सबसे लंबा समय प्रमुख प्रमुख समय मापदंड मानदंड निर्धारित किया गया उसके अनुसार व्यतीत की गई गतिविधि, यानी सबसे लंबे समय में वो सबसे अधिकतम कितने समय तक काम किया है। सहायक आधारित गतिविधि स्थिति, सहायक आर्थिक गतिविधि स्थिति, सहायक आर्थिक गतिविधि स्थिति वह गतिविधि स्थिति जिसमें कोई व्यक्ति अपनी सामान्य मुख्य स्थिति यानी जो लंबे समय तक मैक्सिमम कितने समय तक काम किया के अतिरिक्त सर्वेक्षण की तिथि से पहले तीन सौ पैंसठ दिन की संदर्भ अवधि के अवधि के लिए 30 दिन या उसके अधिक समय तक कुछ आर्थिक गतिविधियां करता है तो उस व्यक्ति की व्यक्ति की सहायक आर्थिक गतिविधि स्थिति माना जाता है। वो क्या कह रहा है देखो, इसमें दो चीजें आई, एक तो आ गई सामान्य मुख्य स्थिति, सामान्य मुख्य स्थिति के अतिरिक्त अगर सर्वेक्षण की तिथि से पहले, सर्वेक्षण की स्थिति से पहले अगर वो 30 दिन की अवधि या उससे अधिक समय तक काम करता है तो क्या कहलाएगा, सहायक आर्थिक गतिविधि स्थिति कहलाएगी। 30 दिन यानी आप काम सामान्य मुख्य स्थिति में काम कर रहे हो, इसके अलावा भी अगर आपने 30 दिन तक काम किया है सर्वे से पहले तीन सौ पैंसठ दिन की अवधि में, तो वो क्या कहलाएगी, सहायक आर्थिक गतिविधि स्थिति कहलाएगी।
गतिविधि स्थिति और साप्ताहिक स्थिति, वर्तमान साप्ताहिक स्थिति, मतलब अभी तीन सौ पैंसठ दिन की थी, अभी तक जो भी किया है एक साल की अवधि की है, सर्वेक्षण से पहले से तीन सौ पैंसठ दिन की। अब जो कर रहे हैं देखो, सर्वेक्षण की तारीख से पहले, सर्वेक्षण की तारीख से पहले सात दिनों की अवधि के आधार पर निर्धारित गतिविधि स्थिति को व्यक्ति की वर्तमान साप्ताहिक स्थिति के रूप में जाना जाता है। मतलब सर्वे से पहले के सात दिन, आज सर्वे हुआ है तो आज से पहले के जो सात दिन है, उस सात दिन की अवधि में आपने कितने दिन काम किया, वो साप्ताहिक। और तीन सौ पैंसठ वाला जो था सामान्य मुख्य है और लंबी अवधि वाली है, ठीक है। तो साप्ताहिक में सात दिन में कितने दिन काम किया है। इसका जो कार्य है, जो ये रिपोर्ट है, कौन जारी करता है? एनएसएसओ के द्वारा अप्रैल 2017 से सावधिक श्रम बल सर्वेक्षण शुरू किया गया और कार्य जारी कौन करता है? राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय जारी करता है। कार्यालय जारी करेगा, ये तो संगठन है जो सर्वे करता है और ये इसी का ही कार्यालय है एनएसओ, उसको जारी करता है। अब भारत की बेरोजगारी दर कितनी है, ये आएगा प्रश्न, ध्यान रखना। बेरोजगारी दर कितनी है? तीन पॉइंट दो प्रतिशत। श्रम बल भागीदारी दर, श्रम बल भागीदारी दर ध्यान है, श्रम बल भागीदारी दर क्या थी? यानी जो काम करने, काम कर रहे हैं और काम करने की इच्छा रख रहे हैं, काम करने के लिए तैयार हैं, टिफिन लेके निकल गए, सांचौरी गेट पर खड़े हैं, कोई आएगा और मुझे लेके आ, कोई मुझ, आ, मालिक है वो मुझे काम के लिए लेके जाएगा, या आप जसोसर गेट पे खड़े हो, कोर्ट गेट पे खड़े हो, जालोर गेट पे खड़े हो, सीमांची गेट पर खड़े हो, तो खड़े हो, आप तैयार हैं काम करने के लिए, और एक व्यक्ति काम कर रहा है कार्यालय में, जहां पर भी साइट पे काम कर रहे थे, दोनों मिलकर क्या बना? श्रम बल भागीदारी दर बनी। 2022-23 में श्रम बल भागीदारी कितनी थी? सत्तावन पॉइंट नौ प्रतिशत, सत्तावन पॉइंट नौ प्रतिशत। दो हजार तेईस चौबीस में कितनी हो गई? बढ़ गई, श्रम बल भागीदारी बढ़ गई, मतलब काम करने वाले भी बढ़े हैं और काम की तलाश वाले व्यक्ति भी बढ़े हैं, तो साठ पॉइंट एक प्रतिशत हो गई। तो देखो 2022-23 की तुलना में 23-24 में वृद्धि हुई है, आपको वृद्धि दिख ही रही है। ग्रामीण क्षेत्र में श्रम बल भागीदारी दर तिरसठ पॉइंट सात प्रतिशत है। इसका मतलब ग्रामीण क्षेत्र में काम करने वाले भी बढ़े हैं और काम की तलाश करने वाले भी बढ़े हैं, ध्यान रखना, ठीक है। या देखो ये टोटल है और ये किसका है? ग्रामीण क्षेत्र का, कितना? तिरसठ पॉइंट सात प्रतिशत।
समझ गए ये बात? श्रम बल भागीदारी मतलब काम करने वाले और काम की चाह रखने वाले, दोनों को मिलाकर। तो काम करने वाले कितने और काम की, काम को चाहने वाले कितने सत्तावन पॉइंट नौ परसेंट, बाईस तेईस में। तेईस चौबीस में कितने साठ पॉइंट एक प्रतिशत। और ये वृद्धि हुई है। ग्रामीण क्षेत्र में कितने? तिरसठ पॉइंट सात प्रतिशत। शहरी क्षेत्र में श्रम बल भागीदारी दर बावन प्रतिशत है। बढ़कर कितनी हो गई? बावन प्रतिशत हो गई शहरी क्षेत्र में। L F P R, labour force population ratio, participation ratio. पंद्रह वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्तियों में श्रम बल भागीदारी दर साठ पॉइंट एक प्रतिशत थी। पंद्रह वर्ष, इसकी पंद्रह वर्ष या सामान्य स्थिति में, किसकी? सामान्य स्थिति में, सामान्य स्थिति में यानी तीन सौ पैंसठ दिन में जो श्रम बल है कि हम तीन सौ पैंसठ दिन की अवधि में काम करना चाहते हैं, तो श्रम बल भागीदारी दर कितनी है? साठ पॉइंट एक प्रतिशत है। पुरुषों में कितनी है? अठहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत है। देखो पुरुषों में ज़्यादा है, काम करने वाले और काम की चाह रखने वाले ज़्यादा है। महिलाओं में इकतालीस पॉइंट सात प्रतिशत है। पुरुषों में अठहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत है जो काम करने वाले और काम की चाह रखने वाले, काम की इच्छा रखने वाले, काम करने के लिए तैयार हैं, काम के लिए तलाश कर रहे हैं। महिलाओं में इकतालीस पॉइंट सात प्रतिशत है। इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। पंद्रह वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्तियों में समग्र श्रम बल भागीदारी जुलाई 22 से जून 23 तक, यानी एक अवधि के दौरान सत्तावन पॉइंट नौ प्रतिशत थी। कितनी? सत्तावन पॉइंट नौ प्रतिशत थी, यानी पंद्रह वर्ष या उससे अधिक की भागीदारी व्यक्तियों की कितनी? सत्तावन पॉइंट नौ परसेंट। जुलाई तेईस चौबीस के दौरान ये साठ पॉइंट एक प्रतिशत हो गई, पीछे वाले ही आंकड़े हैं। पंद्रह वर्ष या अधिक आयु की महिलाओं के लिए P L F P R जुलाई से जून तेईस, बाईस तेईस के दौरान सैंतीस पॉइंट सैंतीस प्रतिशत थी। किनकी? महिलाओं की। पंद्रह वर्ष से अधिक इसी अवधि में महिलाओं की और ये पुरुषों की। तेईस चौबीस के दौरान इकतालीस पॉइंट सात प्रतिशत होगी। किसकी? महिलाओं की। ये देखो, ये ये वाले ही आंकड़े हैं, ये वाले ही आंकड़े देखो, इकतालीस पॉइंट सात प्रतिशत हो गई, जो पहले उनचालीस प्रतिशत थी।
ये सॉरी सैंतीस प्रतिशत थी, वो बढ़कर कितनी हो गई? इकतालीस पॉइंट सात प्रतिशत हो गई। समान आयु वर्ग के पुरुषों के लिए सामान्य स्थिति में एल एफ पी आर अठहत्तर पॉइंट पाँच प्रतिशत से बढ़कर अठहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत हो गई। सामान्य स्थिति की मैंने परिभाषाएँ बताई है, उसके अनुसार पुरुषों की अठहत्तर पाँच से अठहत्तर आठ हो गई। श्रमिक जनसंख्या अनुपात दर, श्रमिक जनसंख्या अनुपात दर डब्ल्यू पी आर कितना है? बाईस तेईस, तेईस चौबीस में कितना? अट्ठावन पॉइंट दो प्रतिशत, अट्ठावन पॉइंट दो प्रतिशत। श्रमिक जनसंख्या अनुपात यानी काम करने वाले लोग कितने हैं, कितने? अट्ठावन पॉइंट दो परसेंट। पुरुष कितने? छिहत्तर पॉइंट तीन। महिलाएँ कितनी है? चालीस पॉइंट तीन। देखो श्रमिक जनसंख्या अनुपात क्या है कि जनसंख्या में कार्यरत व्यक्तियों का प्रतिशत क्या है, कार्यरत व्यक्तियों का प्रतिशत। ये ये बताने के लिए मैं वापस पीछे आया था कि कितना प्रतिशत है कि इस काम करने वाले लोग कितने हैं। श्रमिक जनसंख्या अनुपात कितना है? पुरुषों का कितना? छिहत्तर पॉइंट तीन परसेंट, महिलाएँ कितनी है? चालीस पॉइंट तीन प्रतिशत। और टोटल कितना है? अट्ठावन पॉइंट दो प्रतिशत। पंद्रह वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्तियों में श्रमिक जनसंख्या अनुपात अट्ठावन पॉइंट दो प्रतिशत है। ये सारे आगे, पंद्रह वर्ष से अधिक सारे लोग आ गए, स्त्री पुरुष दोनों आ गए, स्त्री पुरुष दोनों आ गए। पंद्रह वर्ष या उससे अधिक आयु की महिलाओं में डब्ल्यू पी आर का अनुपात कितना है? पैंतीस पॉइंट नौ प्रतिशत। जो ये बाईस तेईस का, बाईस तेईस का, ये तेईस चौबीस में बढ़कर चालीस पॉइंट तीन प्रतिशत हो गया, जो पीछे आपने देखा था। अट्ठावन पॉइंट दो टोटल का हो गया, पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के पुरुषों का हो गया, ये किसका हो गया? महिलाओं का हो गया। समान आयु वर्ग की व्यक्तियों के बीच समग्र डब्ल्यू पी आर दो हजार बाईस तेईस में छप्पन प्रतिशत था। टोटल कितना? छप्पन परसेंट। कब? बाईस तेईस में। तेईस चौबीस में बढ़कर कितना हो गया? जो पीछे वाले अट्ठावन पॉइंट दो प्रतिशत हो गया। वो और, ए, मतलब शॉर्ट में बताया गया था, ये उम्र के आधार पर है। वेतन भोगी व नियमित वेतन पाने वाले श्रमिकों की भागीदारी इंपॉर्टेंट है।
आएगा ये प्रश्न, कितना? स्थायी रूप से वेतन भोगी कर्मचारी, वेतन भोगी या नियमित वेतन, वेतन भोगी, वेतन भोगी मतलब जो डेली वेजेज पे काम करता है, सुबह काम पे जाता है और शाम को मालिक से पैसे ले लेता है, मजदूरी लेता है, वो वेतन भोगी में नहीं आएगा, वो वेतन भोगी में नहीं आएगा, वो दैनिक मजदूरी में आएगा। वेतन भोगी मतलब जिसको महीने के अंत में पैसा मिलता है और उसको नियमित पैसा मिलता है, या तो नियमित रूप से मिलता है, स्थायी है, तो वो इक्कीस पॉइंट सात प्रतिशत है। शहरी और ग्रामीण बेरोजगारी दर में विचलन कितना है? देखो, ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी दर में दर में मामूली वृद्धि हुई है, जो 22-23 में 2.4 प्रतिशत थी ग्रामीण क्षेत्र में बेरोजगारी, जो बढ़ करके तेईस चौबीस में 2.5 प्रतिशत हो गई। इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। यानी शहर ग्रामीण क्षेत्र में बेरोजगारी दर में वृद्धि 2.4 से 2.5 हो गई है। शहरी क्षेत्र में 5.4 से घटकर 5.1 हो गई है। यानी ये ध्यान रखने वाली बात है कि जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ बेरोजगारी दर बढ़ी है, शहरी क्षेत्र में बेरोजगारी दर घटी है। बढ़ी कितनी है? ये कितनी है? पॉइंट तीन परसेंट घटी है और ये पॉइंट एक परसेंट बढ़ी है, प्लस एक प्रतिशत बढ़ी है, पॉइंट एक, पॉइंट एक प्रतिशत बढ़ी है और ये पॉइंट तीन प्रतिशत की कमी आई है। महिलाओं में बेरोजगारी दर, महिलाओं देखो गांवों में बेरोजगारी दर बढ़ी है और महिलाओं की बेरोजगारी दर बढ़ी है। पहले 2022-23 में 2.9 प्रतिशत थी, जो बाद में बढ़कर 3.2 प्रतिशत हो गई। पुरुषों में बेरोजगारी दर घटी है, ये देखो शहरी बेरोजगारी दर घटी है ना, तो पुरुषों की बेरोजगारी दर भी घटेगी। देखो महिलाओं की बढ़ी है, ग्रामीण क्षेत्र की बढ़ी है, शहरी क्षेत्र की घटी है, पुरुषों की भी घटी है, पुरुषों में पॉइंट एक की कमी आई है। स्वरोजगार में लगे लोगों की हिस्सेदारी 22-23 में सत्तावन पॉइंट तीन प्रतिशत थी, यानी टोटल रोजगार उत्पन्न करने वाले में जो स्वरोजगार वाले लोग हैं वो सत्तावन पॉइंट तीन प्रतिशत थी, जो बाद में बढ़कर अट्ठावन पॉइंट चार प्रतिशत हो गई। कितनी हो गई? इंपॉर्टेंट है ये, आएगा ये प्रश्न, ये प्रश्न आएगा। यानी ओवरऑल देखो शहरी क्षेत्र की घटी है, पुरुषों की घटी है, क्योंकि पुरुष में शहर, शहरों में पुरुष है वो ज्यादा है।
ग्रामीण क्षेत्र की बढ़ी है और महिलाओं की बेरोजगारी में कमी आई है। पुरुषों की बेरोजगारी में कमी आई है, शहर की बेरोजगारी में कमी आई है, महिलाओं की बेरोजगारी में वृद्धि हुई है और गाँव की बेरोजगारी में वृद्धि हुई है। तो ये आवधिक श्रम बल का सर्वे था जो एनएसएसओ करता है और एनएसओ उसको जारी करता है। 2017 से जारी किया जा रहा है, लगातार हर वर्ष जारी, हर वर्ष जारी होता है। ये मैं बार बार बताता हूँ लास्ट में, ये मेरा ऐप है, अपनी बुक ऐप प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। अपनी बुक अपनी क्लास के नाम से है, अपनी बुक अपनी क्लास। तो उसमें टेस्ट सीरीज, आरपीएससी के सारे पेपर हैं, राजस्थान इतिहास, कला, संस्कृति, भूगोल, कॉन्स्टिट्यूशन, सबके रिकॉर्डेड मेरी क्लास के वीडियो हैं। आप एक बार एक कोई कोर्स लेके देख लो, आपको अगर अच्छा नहीं लगे तो मेरे नंबर वहाँ पे ऐप पर मिल जाएँगे, मेरे से बात कर लेना कि सर हम हमें अच्छा नहीं लगा है, अब इसका कोई विकल्प है क्या, वो विकल्प मैं बता दूंगा। आरपीएससी के सारे पेपर हैं 2011 से लेकर के वर्तमान तक के सारे पेपर वहाँ पर अपलोड हैं। करीब साठ पैंसठ साठ एक पेपर हैं जो तैयार हो गए, हो चुके हैं, टाइप हो चुके हैं, उनको मैं अब जल्दी अपलोड कर दूंगा, तो एक बार ज़रूर देखें इसको। और करंट का economics है, करंट का एनवायरनमेंट है, करंट का साइंस टेक है, वो सारा का सारा मैं यूट्यूब पर करवाऊंगा, जो सभी exam के लिए समान रूप से उपयोगी है।